BOI यानी कि bank of india recruitment 2023 notification out हो चुका है। इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप सारी जानकारी मिलेगी कि इस पोस्ट, इस वैकेंसी के लिए इम्पोर्टेंट डेट्स क्या हैं, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रखा गया है, एज लिमिट क्या रखा गया है, आपको रिलैक्सेशन कितना मिलने वाला है, आपकी एप्लीकेशन फ़ीस कितनी लगेगी और आपका सिलेक्शन किस तरीके से होगा। पूरी जानकारी आपको स्टेप बाय स्टेप वीडियो में मिल जाएगी। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना। तो चलते हैं bank of india की ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो हम आ चुके हैं bank of india की ऑफिशियल वेबसाइट पे। यहाँ पे हम देखेंगे डिटेल notification क्या रिलीज़ किया गया है। तो आपकी जो ऑनलाइन फॉर्म भरने की जो डेट है वो है आपकी 11 फरवरी 2023 से स्टार्ट हो चुकी है और जो लास्ट डेट रहेगी आपकी ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने की वो आपकी 25 फरवरी रहेगी। रेवेलेंट डेट आपकी जो एज वगैरह काउंट की जाएगी वो आपका 1 फरवरी 2023 के बेस पे काउंट किया जाएगा। डिटेल में जाते हैं कि पोस्ट कितनी है और क्या-क्या कैटेगरीज वाइज आपकी वैकेंसीज रिजर्व की गई है। तो डिटेल्स देख लेते हैं पोस्ट की। तो यहाँ पे आपकी दो पोस्ट पे वैकेंसीज निकली हुई है। पहली है आपकी credit officer in general banking stream, second आपकी IT officer in specialist stream. Credit officer के लिए यहाँ पे साढ़े तीन सौ वैकेंसीज है और स्पेशलिस्ट स्ट्रीम में आपकी डेढ़ सौ वैकेंसीज हैं। टोटल यहाँ पे आपकी पाँच सौ वैकेंसीज है। आप कैटेगरीज वाइज देख सकते हैं कितनी रिजर्व की गई हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं कि आपकी सैलरी का लेवल क्या रखा गया है। तो जो आपकी पे स्केल यानी कि जो आपकी सैलरी रहेगी junior management grade scale J M C S, इसका मतलब ये है कि ये जो दोनों आपकी जो पोस्ट है ये जे एम सी एस के अंदर ही आ रही है फर्स्ट में, तो दोनों ही पोस्ट के लिए एक ही सैलरी रखी गई है, वो मैं आपको बता देती हूँ। आपकी जो सैलरी है छत्तीस हज़ार से स्टार्टिंग की गई है सैलरी की। अब हम देख लेते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, एज वगैरह जो भी है, जो भी आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है एक फरवरी 2023 के बेसिस पे आपका काउंट किया जाएगा। तो नेशनलिटी फर्स्ट है आपका, नेशनलिटी जो है आपकी इंडियन होनी चाहिए। नेक्स्ट आपकी एज क्वालिफिकेशन जो भी है, बाकी यहाँ पे डिटेल्स में देखते हैं। तो पहली पोस्ट जैसे कि हमारे क्रेडिट ऑफिसर के लिए थी, इसमें जो आपकी एज है वो 20 साल से लेके 29 साल के बीच में होनी चाहिए। आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपका ग्रेजुएट होना ज़रूरी है और डिग्री इज़ एनी डिसिप्लिन, किसी भी डिटेल किसी भी डिसिप्लिन में यानी कि आपकी डिग्री कंप्लीट चाहे B A B S C B com कुछ भी हो, किसी भी डिसिप्लिन में हो आपका चलेगा, बस आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट होनी चाहिए। नेक्स्ट देख लेते हैं हम IT officer के लिए जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन रखी गई है, Age criteria दोनों के लिए सेम ही रखा गया है, पर इसमें थोड़ा सा डिफरेंट है। यहाँ पे मांगा गया है year engineer technology degree in computer science. आपका कंप्यूटर साइंस में आपके पास आपकी डिग्री होनी चाहिए या फिर कंप्यूटर एप्लीकेशन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, वो आप यहाँ पे देख सकते हैं।
तो नेक्स्ट यहाँ पे दे रखा है all the education qualification mention should be from a university institution board recognise by government. मतलब आपने जिस भी यूनिवर्सिटी से क्या हो वो फेक यूनिवर्सिटी नहीं होनी चाहिए, मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से अप्रूव्ड होनी चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पे रिलैक्सेशन, आपको जो Age criteria अठारह से उनतीस साल जो है वो तो नॉर्मल रहा है जैसे कि जनरल कैंडिडेट्स के लिए, तो आपको जो एज रिलैक्सेशन मिलेगा वो भी आपको दिया जाएगा। The candidates can apply only for one post, एक कैंडिडेट्स एक ही पोस्ट के लिए एक टाइम में अप्लाई कर सकता है। अगर आप चाहें कि आप दोनों पोस्ट के लिए अप्लाई कर दें तो ये नहीं हो सकता, आप एक टाइम में एक ही पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप S C S T candidates हैं तो आपको पाँच साल का रिलैक्सेशन मिलेगा, वहीं आप ओ बी सी कैंडिडेट्स हैं तो आपको तीन साल का रिलैक्सेशन मिलेगा। अगर आप पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स हैं तो आपको दस साल का रिलैक्सेशन दिया जाएगा। नेक्स्ट बात हम करते हैं reservation of person with O C categories. यहाँ पे कुछ दिए हुए हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, आपको अगर इसका पीडीएफ चाहिए तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में बोल सकते हैं, मैं वहाँ पे इसका पिन कर दूँगी लिंक। नेक्स्ट हम यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ऐसी कैटेगरीज वाइज दिए गए हैं, जैसे कि ऑनलाइन एग्जामिनेशन, आपका जो एग्जामिनेशन का स्ट्रक्चर जो किस तरीके से रहने वाला है वो पूरा मैं आपको बताने वाली हूँ। तो जो आपका पेपर है वो पांच पार्ट में डिवाइड किया गया है। First English language, second reasoning and computer aptitude, third आपका general economic banking awareness, fourth आपका data analysis and interpretation, fourth है आप सॉरी फिफ्थ है आपका English descriptive paper. Letter writing ऐसे आपसे लिखवा सकते हैं। तो नंबर ऑफ क्वेश्चन, पहले में आपके पैंतीस क्वेश्चन रहेंगे जो कि मैक्सिमम मार्क्स चालीस नंबर का रहेगा और इसमें आपको चालीस मिनट दिया जाएगा, यानी कि आपको ठीक ठाक टाइम दिया जा रहा है। सेकंड पार्ट में आपके फोर्टी फाइव क्वेश्चन रहेंगे जिसमें आपका साठ नंबर का होगा और इसको करने के लिए सेम आपको साठ मिनट यानी कि एक घंटा दिया जाएगा। थर्ड पेपर के लिए आपके चालीस क्वेश्चन रहेंगे जो कि चालीस नंबर के होंगे, एक क्वेश्चन एक नंबर का, जिसमें आपको पैंतीस मिनट दिया जाएगा, इसमें थोड़ा सा कम है। डाटा एनालिसिस में टोटल आपके पैंतीस क्वेश्चन होंगे जिसमें आपको साठ मिनट दिया जाएगा, सॉरी साठ नंबर का होगा और आपको पैंतालीस मिनट दिया जाएगा। फिफ्थ आपका इंग्लिश डिस्क्रिप्टिव पेपर जो होगा इसमें आपका टोटल आपके दो क्वेश्चन होंगे जिसमें कि आपको पच्चीस मिनट इसे करने के लिए दिया जाएगा और इसके लिए जो ड्यूरेशन दी जाएगी वो आपको तीस मिनट दिया जाएगा और पच्चीस नंबर का आपका पेपर होगा। पेनल्टी फॉर रॉन्ग आंसर, अगर आप कोई भी क्वेश्चन रॉन्ग करते हैं तो उसमें आपकी नेगेटिव मार्किंग भी की जाएगी। और ये जो आपके जो पेपर हैं ये ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आने वाले हैं आपके, तो अगर आप किसी क्वेश्चन को गलत करते हैं तो आपकी नेगेटिव मार्किंग भी हंड्रेड परसेंट की जाएगी। जैसे कि यहाँ पे लिखा है there will be penalty for wrong answer mark in the objective test. For each question for which a wrong answer has been given by the candidate, one fourth of the marks assigned to that question will be deducted at penalty to arrive at corrected score. यानी कि अगर आपका कोई क्वेश्चन गलत जाता है तो वन बाई फोर्थ आपकी नेगेटिव मार्किंग रखी गई है।
नेक्स्ट यहाँ पे देखते हैं, जब आप ये वाला राउंड क्लियर कर लेंगे रिटन टेस्ट वाला, तो आपका फिर इंटरव्यू होगा। सेकंड फेज आपका इंटरव्यू होगा, जिसमें कि bank will conducted the personal interview of all selected candidates candidates. वो जिस भी कैंडिडेट को सिलेक्ट करेंगे उस कैंडिडेट्स को इंटरव्यू में बुलाया जाएगा। Total marks allotted for interview will be 60। आपके टोटल मार्क्स सबमिट किए जाएंगे, इंटरव्यू का आपका जो भी होगा उसका सबमिट किया जाएगा, मतलब उसका फाइनल डिसीजन जब लेंगे तो आपके ये नंबर उसमें काउंट किए जाएंगे। Minimum qualifying marks will be 40% for general EWS category candidates and 35 for SC, ST, OBC. P. अगर आपको राउंड क्लियर करने के लिए अगर आप जनरल और EWS category से बिलोंग करते हैं तो आपको 40% नंबर लाने ही होंगे, और अगर आप SC, ST candidate, OBC हैं या फिर अगर आप PWD candidates हैं तो आपको कम से कम 35% नंबर लाने होंगे, मतलब 35% करना होगा। फिर जब आप इंटरव्यू वाला भी राउंड क्लियर कर लेते हैं तो उसके बाद आपका ग्रुप डिस्कशन होगा, जो फिर इंटरव्यू में सेलेक्ट हो जाएगा, फिर उसकी शॉर्ट लिस्टेड बनाई जाएगी, फिर उसके बाद आपका ग्रुप डिस्कशन होगा। फिर इस ग्रुप डिस्कशन में पार होने के लिए आपको जैसे कि यहाँ पे दिया total marks allotted for group discussion will be 40, यानी कि ग्रुप डिस्कशन टोटल 40 नंबर का होने वाला है, जिसमें अगर आप जनरल और EWS candidates हैं तो आपको 40% नंबर लाने होंगे, और वहीं अगर आप SC, ST candidates हैं तो आपको 35% नंबर लाने होंगे। फिर जब ये तीनों राउंड आप क्लियर कर लेंगे तो उसके बाद आपका फाइनल सिलेक्शन किया जाएगा, यानी कि फाइनल मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। Final selection of the candidates will be based on the marks obtained by the candidates in online examination, personal interview and group discussion. Final selection जो होगा वो आपका किया जाएगा पेपर को मिला के जो ऑनलाइन होने वाला है, फिर आपका पर्सनल इंटरव्यू, ग्रुप डिस्कशन, तीनों के नंबर को प्लस किया जाएगा, फिर आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट को बनाया जाएगा। The final merit list will be prepared in descending order for the respective categories. Categories wise यहाँ पे दे रखा है, यहाँ पे फिर आपकी लास्ट में फाइनल सिलेक्शन किया जाएगा। और आपका एप्लीकेशन और यहाँ पे कुछ दे रखा है जो आप यहाँ पे देख सकते हैं, admission for post graduation diploma in banking and finance, ये तो हमारे काम का नहीं है। एग्जामिनेशन सेंटर, आपके जो एग्जामिनेशन सेंटर हैं वो कहाँ पड़ेंगे तो वो यहाँ पे इन्होंने दे रखा है, वो आप देख सकते हैं state wise. How to apply, आप इसमें अप्लाई कैसे करेंगे, तो अप्लाई आप इस तरीके से करेंगे। डिटेल गाइडलाइंस यहाँ पे पूरा दे रखा है। एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन होगा, उसके बाद आपको जो इनकी फ़ीस है एप्लीकेशन फ़ीस, उसे आपको पे करना होगा। आपकी फ़ोटोग्राफ और सिग्नेचर को स्कैन करके मतलब अपलोड करना होगा। कैंडिडेट्स, जैसे कि मैंने आपको वीडियो के शुरू में बताया था, 11 फरवरी से लेकर 25 फरवरी तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं।
Important point to be noted before registration, आपको मतलब क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे तो वो यहाँ पे बता रखा है। आपकी फ़ोटोग्राफ लगने वाली है, यहाँ पे साइज़ दे रखा है। सिग्नेचर आपकी, जो आपकी सिग्नेचर अपलोड की जाएगी, स्कैन की जाएगी, वो आपकी ब्लैक पेन से करी हुई होनी चाहिए। जैसे कि यहाँ पे लिख रखा है signature with black ink, left thumb impression on white paper with black और ब्लू इंक। आपको क्या है, आपने आपके मतलब थंब का इम्प्रेशन भी मांगा जाएगा, यानी कि स्कैन करना होगा आपका जो अंगूठा है उसको। तो आपका जो लेफ्ट अंगूठा है उसको आप वाइट पेपर पे रख दें ब्लैक और ब्लू इंक के साथ, यानी कि जो आते नहीं स्टैम्प पैड, उसमें आपको मतलब अपने अंगूठे का निशान लगाना है, फिर उसे अपलोड करना है। A hand written declaration for a white paper with black ink test given as below. और आपकी सिग्नेचर जो है, signature in capital letters will not be accepted. जो सिग्नेचर है सिर्फ कैपिटल लेटर में एक्सेप्ट नहीं चाहिए, जैसे कि आपका नाम कुछ है, आपने पूरा कैपिटल लेटर में सिग्नेचर कर दिया तो वो एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। मिक्सअप होना चाहिए, यानी कि एप्लीकेशन फ़ीस कितनी लगेगी, मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट। आपकी जो एप्लीकेशन फ़ीस है, application fees and intimation charge for general, अगर आप जनरल, ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी कैंडिडेट्स हैं तो आपकी एप्लीकेशन फ़ीस आठ सौ पचास रुपये लगेगी, यानी कि साढ़े आठ सौ रुपये लगने वाली है। और वहीं अगर आप S C, S T, P W D candidates हैं तो आपकी एप्लीकेशन फ़ीस एक सौ पिछहत्तर लगेगी, यानी कि बहुत ज़्यादा फ़ीस कम हो जाती है अगर आप रिजर्व कैटेगरी से हैं तो। Bank transaction charge for online payment of application fees, intimation charge will have to be borne by the candidate. Application procedure है यहाँ पे, मतलब आपको किस तरीके से अप्लाई करना है तो आप इनकी डायरेक्ट जाके ऑफिशियल वेबसाइट से अपलोड कर सकते हैं। तो जो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है वो है W W dot bank of india dot com, sorry dot co dot in. वहाँ पे आप जाके एप्लीकेशन फॉर्म जो है अपना फिल कर सकते हैं। पेमेंट ऑफ फीस आपको ऑनलाइन मोड में ही करना है, जैसे कि आप master Visa, RuPay credit, debit, internet bank किसी भी माध्यम से आप कर सकते हैं। After submitting, most important point, एक मिनट वीडियो ख़त्म नहीं हुई है। After submitting your payment information in the online application form, please wait for the animation from the server. Do not press back और refresh button in order to avoid double charge. आपका जो भी मतलब आप जब पेमेंट करते हैं तो आप मतलब कि जब पेमेंट करें, जब एक बार अगर आप एप्लीकेशन फॉर्म भरने लग जाएं तो पूरा उसे भरे, बीच में बैक वगैरह मत जाना, ये इनके कहने का मतलब था। गाइडलाइंस मतलब फ़ोटोग्राफ आपको किस साइज़ में अपलोड करनी है उसके लिए कुछ गाइडलाइंस है। आपको अगर पीडीएफ चाहिए तो आप मुझसे ज़रूर बताना, कमेंट बॉक्स में मैं इसको पिन कर दूंगी। वीडियो थोड़ी सी लंबी हो रही है, सॉरी गाइज, लेकिन आपको पूरी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो वीडियो तो लंबी होने ही वाली है। और ऐसी ही अगर आपको और गवर्नमेंट जॉब से वीडियोस देखनी है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस हैं, नहीं तो मैं इसका कमेंट ना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वहाँ से ना डायरेक्ट कमेंट मत कीजिए। मैं इसका जो लिंक है ना इस पीडीएफ का, वो आपको ना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ना डायरेक्ट डाउनलोड कर पाएंगे। हम्म, मैं ना इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगा दूंगी लिंक, ठीक है गाइज, थैंक यू.